The address by Marco Minco. Imagine करो कि वर्ल्ड वॉर टू का टाइम चल रहा है, जर्मनी में हिटलर द्वारा ज्यूस पर काफ़ी ज़्यादा अत्याचार हो रहा है और ज्यूस अपने ही कंट्री को छोड़ने पर मजबूर हो गए हैं। और ऐसे टाइम में एक लेडी है जो ज्यूस कम्युनिटी से बिलोंग करती है, उसे अपना ही घर छोड़कर भागना पड़ जा रहा है और तब एक लेडी सामने से आती है उसकी हेल्प करने के लिए, जिसका नाम है मिस डॉर्लिंग, और वो कहती है कि लाइए आप अपना सारा सामान अभी मुझे दे दीजिए, मैं संभाल के रख लूँगी और जब भी आप बाद में वापस आइएगा तो आपके ही घर में वो सारा सामान मैं वापस पहुँचा दूँगी, आपको अपना सारा सामान सही सलामत मिल जाएगा। और वो लेडी वैसे अपना सारा सामान दे देती है। बट कई साल के बाद जब ये ज्यूस कम्युनिटी वाली लेडी को अपनी डॉटर को ये सब बताने का मौका मिलता है, अपनी डॉटर को ये सब बताती है, तो वो बताती है कि कहाँ पर था उनका पुराना घर और वही पुराने घर का जो पता था, address था, वही चैप्टर का नाम है दी address. बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, डीप स्टोरी है, ध्यान से बिल्कुल समझेंगे। एक एक सीन को हम animation से देखेंगे ताकि कहीं कंफ्यूजन ना हो, कोई पैराग्राफ ना छूटे। इसलिए एनसीईआरटी बुक सामने खोल के बैठ जाओ। ये वीडियो खत्म होते ही चले जाना वेबसाइट padhleakshayy डॉट कॉम पे, जहां पर तुम्हें इस चैप्टर की वर्कशीट मिल जाएगी जिसमें सारे के सारे क्वेश्चन, शॉर्ट, लॉन्ग और कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस मिल जाएंगे।
के साथ padhle seniors को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि हम रहें टेंथ के साथ भी और टेंथ के बाद भी।
Do you still know me, I asked. अब यहाँ पर आई कौन है? जहाँ दो लेडीज़ की बात हमने की थी, जो एक लेडी है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है वर्ल्ड वॉर की वजह से। अब वो ज्यूस कम्युनिटी से है या नहीं ये तो नहीं कंफर्म, बट वो वर्ल्ड वॉर की वजह से परेशान है, उसको अपना घर छोड़ना पड़ जा रहा है। तो जो लेडी परेशान है, जो अपना घर छोड़ रही है, उसी की बेटी की पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूरी की पूरी स्टोरी लिखी है और वही यहाँ पर आई है, उसकी बेटी जो लेडी उस टाइम पे घर छोड़ देती है। तो अब वो अभी के प्रेजेंट टाइम में जाती है, वो address खोजने की कोशिश करती है, अपने पुराने घर को खोजने की कोशिश करती है और पूछती है do you still know me, क्या तुम मुझे अभी जानती हो? तो सामने से एक वुमेन आती है, उसकी तरफ ऐसे देखती है जैसे वो उसे पहचानने की कोशिश कर रही हो। दरवाज़ा खोलती है बट बहुत थोड़ा ही सा खोलती है। ये लिखा है she had open the door a chink, यानी बहुत नैरो सा, बहुत थोड़ा सा दरवाज़ा खोलती है। I came closer and stood on the step. वो जो हमारी बच्ची है, जो छोटी सी बेटी है उस लेडी की, जो काफ़ी परेशान थी उस टाइम पर, वॉर के टाइम पे, वो पास आती है और स्टेप पे खड़ी जाती है, यानी दरवाजे के आगे जो सीढ़ियाँ बनी होती है थोड़ी बहुत, उस पर खड़ी होती है। तो सामने से जवाब आता है कि no I don't know you, यानी वो लेडी, वो वुमेन जो दरवाज़ा खोलती है, वो कहती है कि नहीं मैं तुम्हें नहीं जानती। तो अब हमारी ये जो बेटी है ना, ये उसे बताती है कि I am Mrs S daughter, कि मैं मिसेस एस की बेटी हूँ। मिसेस एस कौन? वही लेडी जो वॉर के टाइम पे काफ़ी परेशान थी। अब आगे वो काफ़ी देर तक इस तरह से देखती रहती दरवाजे पर, बट वो दरवाज़ा आगे पूरा खोलती नहीं है और उसके चेहरे को देखकर हमारी इस छोटी बच्ची को लगता है कि ये बिल्कुल भी मुझे पहचान नहीं रही है और शायद मैंने गलती से गलत जगह पर नॉक कर दिया, गलत address या गलत गेट पे आ गई, क्योंकि उस छोटी बच्ची ने तो उस आंटी को जो उसके सामने खड़ी थी उन्हें काफ़ी साल पहले, सोचो वॉर के भी पहले, काफ़ी साल पहले देखा था। इसी के आगे लिखा है कि the woman let go of the door and step to the side. She was wearing my mother's green knitted cardigan. जब वो थोड़ा सा साइड हटती है, डोर खोलती है, तो इस बच्ची को दिख जाता है कि वो तो उसकी ही मम्मी का ग्रीन कलर का कार्डिगन पहने हुए है। The wooden buttons were rather pale from washing, और जो उसमें बटन्स लगे थे वुडन, वो थोड़े से पेल यानी फेडेड कलर के हो गए थे धुलते धुलते। She saw that I was looking at the cardigan and half hid herself again behind the door. और जैसे ही वो वुमेन देखती है कि ये बच्ची मेरा कार्डिगन को ध्यान से देख रही है, पहचानने की कोशिश कर रही है, तो वो अपने आप को फिर से छुपा लेती दरवाजे के पीछे। But I knew now that I was right. But अब पता चल जाता है इस बच्ची को कि हाँ वो बिल्कुल सही जगह पे आई है। और आगे कहती है, well you knew my mother, कि तुम मेरी मम्मी को जानती थी। Have you come back? वो वुमेन सामने से कहती है कि क्या तुम वापस आ गई हो? I thought that no one had come back. कहती है मुझे तो लगा ही नहीं कि तुम लोग वापस आ गए हो, मुझे लगा कि कोई भी वापस नहीं आया जो उस टाइम पे चला गया था यहाँ से। तो रिप्लाई आता है उस छोटी बच्ची का कि ओनली मी, यानी सिर्फ मैं आई हूँ। इसके बाद वो दरवाज़ा खुलता है, थोड़ी सी जगह दिखती है, अ मस्टी स्मेल इमर्ज्ड, यानी कि एक अजीब सी स्मेल आती है। I regret I can not do anything for you, I have come here specially on the train, I wanted to talk to you for a moment. यानी जब रिप्लाई आता है कि मैं रिग्रेट कर रही हूँ कि मैं तुम्हारे लिए कुछ कर नहीं पा रही हूँ उस आंटी का, तो हमारी बच्ची बोलती है कि मैं तो दूर से ट्रेन पे सिर्फ आपके लिए आई हूँ और आपसे एक मोमेंट के लिए, थोड़ी देर के लिए बात करना चाहती हूँ। तो सामने से रिप्लाई आता है कि अभी एक कन्वीनियंट टाइम नहीं है, मैं अभी तुमसे बात नहीं कर सकती, किसी और टाइम पे आना। And then she nodded and cautiously close the door as to no one inside the house should be disturbed. ऐसे वो दरवाज़ा बंद कर देती है जैसे इस बातचीत से अंदर जो भी लोग हैं घर के वो डिस्टर्ब ना हो। बट इसके बाद भी वो बच्ची उसी स्टेप पे, यानी घर के जस्ट बाहर जो सीढ़ियाँ होती हैं उस पर ही खड़ी रहती है और देखती है कि जो कर्टन है ना उस विंडो पे घर के, वो हल्का सा मूव होता है और घर के अंदर से, उस खिड़की के अंदर से कोई उसकी तरफ देखता है और कुछ बात करता है उसी लेडी से जो अब अंदर जा चुकी थी दरवाज़ा बंद करके। तो लेडी रिप्लाई करती है, ओ नथिंग, इट वॉज नथिंग। अब इसके बाद वो देखती है नेम प्लेट पे एक बार और कि मैं सही जगह हूँ ना, तो वहाँ पर नाम भी वही लिखा था, डॉर्लिंग, जो उसकी माँ ने उसे बताया था, in black letters on white enamel, यानी वाइट कलर के इनेमल जिससे हमारा दांत बना होता है उस मटेरियल पे ब्लैक कलर से लिखा हुआ था डॉर्लिंग। और उसके थोड़ा सा ऊपर लिखा हुआ था नंबर 46, जो address उसकी माँ ने उसे बताया था। और अब वो जैसे ही वापस जा रही होती है स्टेशन की तरफ तो वो पास्ट में चली जाती है, यानी सोचने लग जाती है कि ये address उसकी मदर ने, उसकी मम्मी ने बहुत साल पहले बताया था। और वो जब एक दिन अपने घर पे जाती है तो एक इमीडिएट चेंज नोटिस करती है कि कुछ कुछ सामान उसके घर का मिसिंग है। तो उसकी मदर उसको बताती है एक लेडी के बारे में, मिसेस डॉर्लिंग के बारे में, जो यही लेडी थी। I had never heard of her but apparently she was an old acquaintance of my mother whom she didn't seen for years. She had suddenly turned up and renewed their contact. Since then she had come regularly. अब जब वो उसके बारे में बताती है, मिसेस डॉर्लिंग के बारे में अपनी बेटी को, तो बेटी सोचती है कि इनके बारे में तो मैंने पहले कभी सुना ही नहीं है, बट वो कोई बहुत पुरानी एक्वेंटेंस का मतलब होता है बहुत पुरानी रिश्तेदार या फिर कोई जानने वाली थी उसकी मदर की, जो बहुत सालों तक तो नहीं आई बट अचानक से एक दिन आ गई और उसके बाद से रेगुलरली आने लग गई थी। Every time she leaves here she takes something home with her, said my mother. अब उसकी मदर उसे बताती है कि जब जब ये हमारे घर आती है और हमारे घर से जाती है वापस तो कोई ना कोई सामान लेकर जाती है। तभी तो वो बच्ची नोटिस करती है ना इमीडिएटली कि यार मेरे घर से बहुत सारा सामान गायब हो रहा है। She took all the table silver in one go, यानी जितना भी टेबल सिल्वर का मतलब कि जितना भी कटलरी का सामान है, जिससे नाइफ हो गया, स्पून हो गया, प्लेट्स हो गई, जो भी खाने पीने का सामान है डाइनिंग टेबल का, वो सारा सामान एक बार में लेकर चली गई। And then the antique plates that hung there, और फिर उसके बाद जो एंटिक प्लेट्स थी वो सारा का सारा वो उठा के ले गई। She had troubled lugging those large vases and I am worried she got a crick in her back from the crockery. अब हमारी जो ये डॉटर है, जो बच्ची है, वो देखती है कि ये सारा सामान उठाने में इससे प्रॉब्लम हो रही है, बड़े-बड़े वेसेस हैं, तो ये वरीड हो जाती है, परेशान हो जाती है कि कहीं उसकी बैक में क्रिक ना आ जाए, यानी कि एक क्रैक ना आ जाए उस बड़ी-बड़ी क्रॉकरी सारे के सारे सामान को उठाने में। My mother shook her head pityingly, मतलब उसकी मदर को भी उस पर दया आती है कि वो इतना सारा सामान कैसे उठा कर ले जाएगी। पिटिंगली मतलब सिंपैथेटिकली, सिंपैथी आना, दया आना। अब तुम सोचो कि कोई उन लोग के घर से सामान लेकर जा रहा है और बच्ची सोच रही है कि इसके पीठ में कहीं क्रैक ना आ जाए, क्रिक यानी दर्द ना हो जाए, और उसकी मदर सोच रही है, दया आ रही है उसको कि अरे ये कैसे इतना सारा सामान ले जाएगी। तो उस वुमेन ने इन लोगों को कन्विंस किया था कि मैं आपका सारा सामान सेफली अपने यहाँ पे रख लूँगी और आप जब वापस आइएगा आराम से यहाँ पे आपको आपका सामान मिल जाएगा। तो इसलिए ये लोग उसकी इतनी चिंता कर रहे थे। I would never have dared ask her, she suggested it to me herself. She even insisted she wanted to save all my nice things. If we have to leave here we shall lose everything, she says.
अरे अंग्रेजी में यही लिखा हुआ है कि उसने कभी, उस डॉटर ने, आई का मतलब बार बार बता रहा हूँ कि वो डॉटर, वो बच्ची, उसने कभी हिम्मत तो नहीं की अपनी मदर से पूछने के लिए कि ये क्यों सारा सामान ले जा रही है, बट उसने खुद ही बता दिया, उसकी मदर ने खुद ही बता दिया, यहाँ तक कि बार बार बताया, शी इवन इंसिस्टेड कि वो हमारी सारी की सारी अच्छी चीज़ों को सेफ्टी के साथ रखना चाहती थी, अदरवाइज़ अगर वो यहीं पे रहते घर में और उनको यहाँ से भागना पड़ जाता तो ये घर डिस्ट्रॉय हो जाता और ये सारा का सारा सामान डिस्ट्रॉय हो जाता। Have you agreed with her that she should keep everything? I asked. यानी अब वो उसकी डॉटर पूछती है कि क्या आपने उनके साथ कोई एग्रीड यानी कोई एग्रीमेंट किया है प्रॉपर कि वो सारा का सारा सामान अपने साथ रखेंगी? तो रिप्लाई आता है as if that's necessary my mother cried. Cried means shouted, यानी चिल्लाकर बोलती है कि क्या ये ज़रूरी भी है? It would simply be an insult to talk like that and think about the risk she is running each time she goes out of our door with her full suitcase or bag. यानी उसकी मदर कह रही है कि इसकी ज़रूरत भी नहीं है पूछने की, और ये बिल्कुल एक इंसल्ट तरीके का लगेगा। यहाँ तक कि तुम एक रिस्क को तो इमेजिन करो कि जब वो बार बार हमारे घर से बाहर निकलती है सूटकेस लेके, बैग लेके, तो बाकी के आस पड़ोस के लोगों को, नेबरहुड को मालूम पड़ सकता है कि वो एक इस कम्युनिटी की हेल्प कर रही हैं जिनसे यहाँ लोग हेट कर रहे हैं, जिन्हें लोग भगाने पर मजबूर कर रहे हैं उनके ही देश से। अब ये सारी बातचीत, ये सारी चीज़ हमारा जो प्रेजेंट में जो डॉटर है ना, जो स्टेशन जा रही थी, ये स्टेशन में ही चलते चलते ये सब चीज़ सोच रही थी। और अब आ जाओ वापस प्रेजेंट डे पे, जब वो स्टेशन पे जा रही थी ये सब चीज़ को हटा देती है, ज़्यादा ध्यान नहीं देती है। और वो जब स्टेशन पे चल रही होती है तो वो देखती है कि कई सारी फैमिलियर प्लेसेस उसके सामने थी। I was walking in familiar places again for the first time since the war. यानी जब वॉर हुआ उन्हें भागना पड़ गया। अब जब वो वापस आई है, वो स्टेशन पे जा रही है, स्टेशन की तरफ देख रही है कि कई सारी सिमिलर चीज़ें दिख रही हैं। But I did not want to go further than was necessary. I did not want to upset myself with the sight of streets and houses full of memories from a precious time. कि वो ये सब चीज़ को देख तो रही है बट बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं देखना चाहती, बहुत ज़्यादा पास जाके नहीं देख रही है। क्यों? आगे लिखा है I didn't want to upset myself, क्योंकि वो खुद को निराश नहीं करना चाहती थी, दुखी नहीं करना चाहती थी यार, क्योंकि उसकी बहुत सारी यादें यहाँ पर जुड़ी थी, यहाँ की स्ट्रीट से, यानी गलियाँ से, यहाँ की घरों से बहुत सारी यादें थी। तो वो इन सब को दोबारा याद करके दुखी नहीं होना चाहती थी, इसलिए ज़्यादा डिटेल में नहीं जाती है। In the train back I saw Mrs Darling in front of me again as I had the first time I met her. फिर कितना चल रही है, स्टेशन पे पहुंच चुकी है, वो स्टेशन पे पहुंच गई है, ट्रेन में बैठती है और वो अपने सामने देखती है उसी लेडी मिसेस डॉर्लिंग को अपने एकदम सामने, और वो बिल्कुल वैसी दिख रही थी जैसा उसे फर्स्ट टाइम में दिखी थी जब वो पहली बार उनसे मिली थी उतने साल पहले, जब वो उसके घर आती थी उसका सामान लेने। It was the morning after the day my mother had told me about her. I had got up late and coming downstairs I saw my mother about to see someone out, a woman with a broad back. अब वो बता रही है कि उस टाइम पर जब उसने उन्हें पहली बार देखा था तो कैसी दिखती थी वो। तो उस टाइम पर वो सुबह कब की थी? वो सुबह से जस्ट पहले वाले दिन, यानी रात को ही उन्होंने उसके बारे में बताया था, उस वुमेन के बारे में कि ऐसे ऐसी एक हमारी दोस्त है। और अगली सुबह वो उठ के आती है, थोड़ा सा देर से उठती है। I had got up late and coming downstair, सीढ़ियों से नीचे उतरती है और देखती है कि उसकी मदर खड़ी है किसी को देखने के लिए कि कोई आ रहा है। और कौन आ रहा था? A woman with a broad back, यानी बहुत चौड़े पीठ वाली, बहुत चौड़े बैक वाली एक women. There is my daughter said my mother, she beckoned to me. क्या मतलब? अरे बिकॉन का मतलब कि पॉइंट आउट करके कॉल करना। जैसे तुम सीढ़ियों से चल के आ रहे हो तो कोई रिलेटिव आता है तो तुम्हारी मम्मी कहती है ना उंगली दिखाकर कि वो हमारा छोटा बेटा है, वो हमारी बड़ी बेटी है। तो बस उसी तरीके उसकी मदर ऐसे पॉइंट आउट करके कहती है कि there is my daughter. The woman nodded and picked up the suitcase under the coat rack. She wore a brown coat and a shapeless hat. कि वो जो वुमेन रहती है वो ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाती है, बस नॉड करती है, यानी सर झुकाती है और सूटकेस उठाती है। सूटकेस में ऑब्वियसली वही उसके घर का सारा सामान उठाकर चल देती है। उसने एक ब्राउन कोट पहना था और एक शेपलेस हैट, यानी टेढ़ी मेढ़ी सी सस्ती सी कॉपी वाली एच एंड एम की हैट लगा रखी थी। फिर अब उसके दिमाग में क्वेश्चन आते हैं और वो पूछती है, does she live far away? अब मदर रिप्लाई करती है, in Macaroni Street number 46, remember that. क्या? कहां पर? मैक्रोनी स्ट्रीट में हाउस नंबर होगा ये नंबर 46, address याद रखना, बोलती है रिमेंबर दैट। पॉपकॉर्न खाओगी? तो ये तो हम वापस चले गए थे उस बेटी की, उस डॉटर की, उस छोटी बच्ची के फ्लैशबैक में कि उसने जब पहली बार उस वुमेन को देखा था तो क्या-क्या हुआ था। वो सीढ़ियों से नीचे उतर रही थी, उसने सामने उस वुमेन को देखा था जो सूटकेस में सामान लेकर जा रही थी, और ये सब वो सोच रही है पास्ट के बारे में। अब प्रेजेंट डे पे आते हैं। I had remembered it but I had waited a long time to go there. Initially after the liberation I was absolutely not interested in all that stored stuff and naturally I was also rather afraid of it. मतलब कि उसे याद था वो address, कौन सा address, Macaroni Street number 46 जो उसकी मदर ने बताया था। But initially after the liberation, liberation का मतलब आज़ादी के बाद, यानी कि वो सब फ्रीडम मिल जाने के बाद, वर्ल्ड वॉर के बाद जब सिचुएशन नॉर्मल जाती है, उसके बाद भी उसको कोई इंटरेस्ट नहीं था जाने का कि जाकर वो सारा स्टोर्ड स्टफ, यानी जितना उसका सामान जो स्टोर करके उस वुमेन ने रखा हुआ है वो जाकर देखे। And naturally I was Also rather afraid of it, कि वो डर भी रही थी, बट किससे? वो किसी चीज़ से नहीं डर रही थी, बल्कि एक सिचुएशन से डर रही थी कि कैसे वो जाकर वो सारी चीज़ों को देखेगी, फेस करेगी। कन्फ्रंटेड का मतलब फेस करना, कि वो कैसे फेस करेगी ये सब चीज़ जब वो देखेगी अपना वो सारे सामान, उसके सारे पुराने बिलोंगिंग्स, जिसका पहले तो एक रिलेशन था। याद करो, इमेजिन करो कि जब उसकी मदर उसको उस प्लेट्स में, उस कटलरी में खाना देती होगी, तब तो उन सामान से उसका एक कनेक्शन था, बट अब वो कनेक्शन ही नहीं एग्जिस्ट करता है, अब उसकी मदर ही नहीं है जिंदा इस दुनिया में। तो अब वो काफ़ी ज़्यादा उसे अजीब लग रहा था ये सब चीज़ वापस से फेस करना। आगे लिखा है, which were hidden away in cupboards and boxes and waiting in vain until they were put back in their place again, which had endured all those years because they were things. मतलब कि वो सारी चीज़ें जो अभी तक छुपी हुई थी, कुछ सामान उसने इमेजिन किया कि कपबोर्ड में पड़ा होगा, कुछ बॉक्सेस में पड़ा होगा, and waiting in vain, vain यानी यूजलेसली वेट कर रहे हैं, जिसका कोई काम नहीं है, उन सामान का कोई काम नहीं है, वो बस वेट कर रहे हैं कि कोई आए और हमें वापस से लेकर जाए, अपनी पुरानी जगहों पर रखे, यानी उस पुराने घर में लेकर जाए, कटलरी वैसे सजाए, एक एक सामान सही से रखे। Which had endured all those years because they were things. और ये सब उन सब चीज़ों ने इतने साल तक कैसे झेल लिया, क्यों झेल लिया? Because they were things. इसका बहुत डीप मतलब है। एंड्योर्ड मीन्स सफर्ड, कि ये सारी चीज़ें, वो सामान जो कपबोर्ड में बंद हैं, बॉक्सेस में बंद हैं, ये सब झेल पाए इतने सालों तक क्योंकि वो थिंग्स हैं, चीज़ें हैं, इंसान नहीं है। क्योंकि इंसानों का तो खात्मा कर दिया गया था वर्ल्ड वॉर टू की वजह से और उस सिचुएशन की वजह से। But gradually everything became more normal again. धीरे धीरे चीज़ें नॉर्मल होती है। Bread was getting to be a lighter colour, यानी ब्रेड अच्छी क्वालिटी की मिलती है, कम पैसे में मिलती है। There was a bed you could sleep in unthreatened, यानी एक बेड था उसके पास जिसके पास वो सो सकती थी अनथ्रेटेंड, यानी बिना डरे, कोई थ्रेट नहीं था। A room with a view you were more used to glancing at each day. एक रूम मिलता है जिसपे एक व्यू रहता है, यानी एक बहुत बढ़िया सा व्यू रहता है, बालकनी व्यू बोल लो या कोई और व्यू, जहाँ से वो रोज़ बाहर देख सकती है जैसा उसे पुरानी आदत थी। And one day I noticed I was curious about all the possessions that must still be at that address. I wanted to see them, touch and remember. मतलब कि अभी तो एक नए घर में रह रही है जहाँ पर उसके लिए ब्रेड मिल जा रही है, खाना मिल जा रहा है, बेड लगा हुआ है और एक अच्छा व्यू भी है। बट अचानक एक दिन उसको वो सब याद आता है, वो address याद आता है मार्कोनी स्ट्रीट का नंबर 46, जहाँ पर उसका मन करता है कि वो जाए, अपनी पुरानी चीज़ें देखे और एक बार टच करे। लेकिन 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 उसकी जो पहली विजिट थी वो तो वेस्ट चली गई थी ना। वेन मतलब वेस्ट चली जाना, यूजलेस चली जाना। वेस्ट चली गई थी क्योंकि वो तो मिल ही नहीं पाई, देख ही नहीं पाई। बट अब वो एक सेकेंड ट्राई देती है, जाती है। Now a girl of about 15 open the door to me and I asked her if her mother was at home. कि अब जब वो गेट नॉक करती है तो एक 15 साल की लड़की गेट खोलती है, तो उससे ये बच्ची पूछ लेती है कि क्या तुम्हारी मदर इस टाइम पे घर है? तो वो कहती है no My mother's doing an errand. Errand का मतलब किसी काम के लिए बाहर गई हुई थी, उस टाइम घर पे नहीं है। No matter I said I wait for her. यानी जो हमारी ये जो डॉटर गई हुई है उससे मिलने उस औरत से, वो कहती है कोई बात नहीं, मैं यहाँ पर उनका वेट कर लूँगी। अब इसके बाद वो दरवाज़ा खोल देती है, अंदर जाती है वो लड़की, और उसके साथ साथ जो ये डॉटर गई थी अपना घर देखने वो भी अंदर जाती है और अंदर उसे काफ़ी सारी चीज़ें दिखाई देती हैं। जैसे उसे दिखता है an old fashioned iron Hanukkah candle holder. Hanukkah candle holder इस तरह का होता है जो नॉर्मल कैंडल होल्डर से अलग होता है। इसकी शेप की वजह से इसे हनुक्का कैंडल होल्डर बोलते हैं, जो हिब्रू फेस्टिवल में इस्तेमाल किया जाता था। और वो कैंडल होल्डर बिल्कुल एक मिरर के बगल में था। We never used it because it was much more cumbersome than a single candle skin. Cumbersome का मतलब ट्रबल टू यूज, जिसको यूज़ करने में परेशानी हो उसकी वेट की वजह से। तो ये इतना बड़ा candle holder normal candle holder से बराबर बहुत भारी होगा, इसलिए इसको यूज़ ये लोग नहीं करते थे। ये डॉटर सोच रही है। Won't you sit down asked the girl. अब वो लेडी जो बच्ची है वो पूछती है कि क्या तुम बैठोगी नहीं। She held open the door of the living room and I went inside past her. तो उसके पीछे जाती है लिविंग रूम में और आई स्टॉप्ड हॉरिफाइड, कि वो डर से रुक जाती है क्योंकि वो एक ऐसे रूम में थी जिसमें कुछ सामान थे जिन्हें जानती भी थी और नहीं भी। ये लिखा है I was in a room I knew and did not know, जिनका उससे पहले ताल्लुक था, I knew and did not know, but अब उनसे उसका कोई रिलेशन नहीं जितना सामान उसमें था। क्या क्या था वो कई सारे चीज़ों से सामने दिखती है और वहाँ का जो एटमॉस्फेयर था वो बहुत बेकार लगता है। और because of the ugly furniture और the muggy smell that hung there, वहाँ का फर्नीचर बहुत बेकार था, बहुत ज़्यादा अजीब सी स्मेल आ रही थी। I don't know but I scared dared to look around me, उसे डर लग रहा था अपने आसपास देखने में। And then I sat down, यानी वो एक चेयर पे बैठ जाती है जो उसे वो लड़की देती है, और उसके बाद उसके सामने एक वुलन टेबल क्लॉथ होता है, उस पर वो अपना हाथ रगड़ती है और उसकी फिंगर्स गर्म हो जाती हैं। ये लिखा है the girl moved a chair, I sat down and stared at the woollen table cloth, I rubbed it, उस पर वो हाथ रब करती है। My fingers grew warm from rubbing. I followed the lines of the pattern. अब जो उस पर पैटर्न बना हुआ था वो पैटर्न फॉलो करती है, वो देखती है कि कैसा पैटर्न है। Somewhere on the edge there should be a burn mark that had never been repaired. उसको याद आता है कि इस पैटर्न पे जो डिज़ाइन बना है इस क्लॉथ पे, इसके कहीं कोने पर ये पूरा का पूरा जो ये क्लॉथ पीस है ना, ये जल गया था, जिसको कभी रिपेयर नहीं किया गया था। तो वो ढूंढने की कोशिश करती है। सामने से वो लड़की बोलती है my mother will be back soon, कि मेरी मम्मी जल्दी आ जाएंगी। I have already made tea for you, will you have a cup, कि क्या आप भी चाय पियेंगी, मैंने उनके लिए ऑलरेडी बनाई है। तो ये थैंक यू बोल देती है और उस सामान को ध्यान से देखती है।
I looked up. The girl put cups ready on the tea table. She had a broad back just like her mother. कि जैसे उसकी मदर, जो बच्ची है ना, जैसे उसकी मदर का ब्रॉड बैक था, बहुत चौड़ा बैक था, वैसे इसका भी बहुत चौड़ा बैक होता है। अब वो चाय निकालती है एक वाइट पॉट में जिसका एक गोल्ड बॉर्डर होता है लिड पे। I remembered she opened a box and took some spoons out. यानी जो कप में जिसका गोल्डन बॉर्डर है, जिसमें वो चाय निकाल रही है लिड का, वो सब उसे बिल्कुल याद आ रहा था। She opened a box and took some spoons out. वो कुछ स्पून्स निकालती है। That's a nice box, I heard my own voice. यानी ये उसने खुद बोला, जो लड़की वहां पर गई हुई है ना, उसके खुद के अंदर से अचानक से आवाज आई, that's a nice box. As though each sound was different in this room. Oh, you know about them. She had turned round and brought my my tea. वो चाय लाती है और हंसती है। My mother says it is antique, we have got lots more. She pointed round the room, see for yourself. वो कहती है कि उसकी मदर ने बताया है कि ये सब एंटिक सामान है, हमारे पास कई और हैं। वो रूम में पॉइंट आउट करती है और कहती है कि ये सारे सामान भी आप देख सकती हैं। बट उसको उसके पॉइंट आउट करने की, देखने की कोई ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि उसे काफ़ी सारी चीज़ें दिख रही थी। I just looked at the still life over the tea table. Tea table के ऊपर वो जो देख रही होती है उसे पूरा का पूरा याद आता है उसकी पुरानी चीज़ें। As a child I had always fancied the apple on the pewter table. Pewter plate, pewter plate का मतलब प्यूटर एक एलॉय मटेरियल होता है, एक मटेरियल है जिसकी प्लेट बनी थी जिस पर क्या रखा था, एप्पल रखा हुआ था। और फैंसी मतलब वो हमेशा से चाहती थी वो एप्पल जो प्यूटर प्लेट पे रखा था, और वो सब आज उसे सामने दिख रहा था जो वो बचपन में चाहती थी। We use it for everything she shared, once we even ate off the plates hanging there. अब वो बताती है कि ये सब सारा सामान हम यूज़ करते हैं, हमने तो खाना भी खाया इस प्लेट में, और ऐसा कुछ इसमें स्पेशल मुझे लगा नहीं। वो बच्ची बोलती है। I had found the bird mark on the table cloth. The girl looked questioning at me. Yes, I said, you got so used to touching all these lovely things in the house, you hardly look at them anymore. कि वो जो लड़की गई हुई है अपना पुराना सामान देखने, वो कहती है कि तुम इतने ज़्यादा बार ये सब सामान टच कर चुकी हो, इनके बीच रह चुकी हो कि हार्डली, यानी बहुत मुश्किल से ही तुम इसके तरफ देखती भी होगी। You only notice when something is missing. तुम तभी कुछ देखती होगी जब कुछ मिसिंग हो, because it has to be repaired और because you have lent it for example. यानी वो एक बिल्कुल टॉन्ट के तरीके याद करती है कि तुम कभी कोई चीज़ देखोगी, नोटिस करोगी जब कोई चीज़ या तो रिपेयरिंग के लिए गई हो या कोई चीज़ लेंट कर दी हो, यानी किसी को दे दी हो। तो वो बिल्कुल अपनी स्टोरी याद रखी है कि जब वो बचपन में थी तब भी तो उसे तब याद आता है, तब वो चेंज दिखता है कि जब उसके घर से सामान गायब होना चालू हुआ था। Again I heard the unnatural sound of my voice and went on. यानी ये बिल्कुल अननेचुरली बोल रही थी, यानी बिल्कुल अंदर से बोल रही थी, ना चाहते हुए भी ये सारी चीज़ें उसके मुंह से निकल रही थी। और आगे कहती है, I remembered my mother once asked me if I would help her polish the silver. It was a very long time ago and I was probably bored that day, और perhaps I had to stay at home because I was ill, as she had never asked me before.
यानी उसकी मम्मी कहती है कि क्या वो ये पॉलिश करने में, जो सिल्वर है इसको पॉलिश करने में हेल्प करेगी? तो ये रिप्लाई करती है कि कौन सा सिल्वर? तो वो कहती है कि स्पून्स, फोर्क्स, नाइव्स, ये सारी चीज़ें। और ये इसके लिए बहुत ही स्ट्रेंज होता है क्योंकि इसने आज तक ये नोटिस ही नहीं किया था कि जिस बर्तन में ये लोग खाना खा रहे थे, ये उसके बचपन का टाइम है, जिस बर्तन में लोग खाना खा रहे थे ये सब सिल्वर का था। अब ये सारी स्टोरी वो बड़बड़ाती है उसकी बच्ची के सामने और वो बच्ची हंसने लग जाती है। I bet you don't know it is either. I looked intently at her. What we eat with, she asked. Well do you know? यानी वो कहती है कि आई बेट तुम्हें ये सब नहीं पता होगा। आगे वो हेजिटेट करती है और साइड बोर्ड की तरफ जाती है और ड्रॉर खोलती है। I look it's in here. I jumped up, I was forgetting the time, I must catch my train. और वो कहती है कि रहने दो, वो ड्रॉर खोलने वाली होती है छोटी बच्ची, और ये कहती है रहने दो, मेरी ट्रेन का टाइम हो गया। अब वो उससे पूछती है कि क्या आपको ये सारा सामान नहीं देखना है या आपको मेरी मदर का वेट नहीं करना है, don't you want to wait for my mother? तो वो कहती है नहीं नहीं मुझे जाने दो, मेरा टाइम हो गया है, मेरे ट्रेन का टाइम हो गया है। और वो दरवाजे की तरफ जाने लगती है। फिर भी वो जो बच्ची रहती है वो ड्रॉर खोलती है और उसमें से सारे के सारे स्पून्स की जिंगलिंग वॉइस आती है, यानी कि आपस में खड़खड़ाने की आवाज़ आती है, जो आवाज़ सुन लेती है। बट तब तक वो बाहर निकल चुकी थी और उसके बाद देखती है वो नेम प्लेट पे मार्कोनी स्ट्रीट लिखा हुआ था, नंबर 46, यानी वो address बिल्कुल सही था। अब उसे बिल्कुल अपना रियलाइजेशन होता है कि but now I didn't want to remember it any more, I won't go back there because the objects that are linked in our memory with the familiar life of former times instantly lost their value when severed from them. यानी वो कहती है कि जब हम किसी भी चीज़ से अलग हो जाते हैं तो उसको जाकर दोबारा से देखना, याद करना सही नहीं होता है। You see them again in strange surroundings. आप वो सारी चीज़ें बहुत ही स्ट्रेंज तरीके से स्ट्रेंज सराउंडिंग में देखते हैं। And what should I have done with them in a small rented room. और अब प्रेजेंट में जब वो एक छोटे से रेंट के रूम में रह रही थी तो वो सारा एंटिक सामान क्या करेगी, वो सिल्वर कटलरी, वो स्पून, वो पूरा का पूरा कैंडल, वो सब क्या करेगी वो वहाँ पर, ऐसा वो सोच रही थी। जब जहाँ वो छोटे से रेंट के कमरे में रह रही है वहाँ पर तो वो जो विंडो है उसके बॉर्डर पे ब्लैक पेपर लगा हुआ है, यानी वो बहुत ही छोटे से गरीब टाइप के घर में रह रही है, वहाँ वो एंटिक, यूनिक और इलाइट चीज़ों का क्या करेगी। And no more than a handful of cutlery fitted in the narrow table drawer. और कहती है कि यहाँ पर तो एक हैंडफुल यानी एक हाथ की कटलरी भी मेरे छोटे से नैरो से पतले से टेबल ड्रॉर में नहीं आ पाएगी। I resolve to forget the address of all things I had to forget, that would be the easiest. Resolve means decided. वो डिसाइड करती है कि मैं address को भूल जाऊंगी, जितनी भी चीज़ें मैं भूल सकती हूँ, चाहे वो कटलरी हो, पुराने घर की यादें हों, उन सब में सबसे ईजी मुझे भूलना होगा वो address, क्योंकि एक नंबर है। वो 46 को भूल जाती है, नंबर भूलती है।
अब यही स्टोरी होती है ख़त्म। और स्टोरी का मॉरल था कि हमें पास्ट में दोबारा इंडल्ज नहीं होना चाहिए अगर हम मूव ऑन कर चुके हैं लाइफ में। और ये आगे तक लेसन तुम्हारे साथ रहेगा। इसके क्वेश्चंस इस तरह के हो सकते हैं कि नैरेटर जो थी वो क्यों भूलना चाह रही थी ये सब, और उसके बाद ये स्टोरी जो है ये प्री वॉर और पोस्ट वॉर में डिवाइडेड है, क्या क्या अंतर है वॉर के पहले वॉर के बाद, और कैसे हम अपनी चीज़ों को नोटिस नहीं करते जब हमारे पास होती है, जब वही सिल्वर स्पून उसके पास थे और बाद में वो उसको देख के स्ट्रेंज फील कर सकती है। तो ये सारे क्वेश्चन और इससे भी ज़्यादा question, short long competency based question, MCQ, हर एक चीज़ एक पीडीएफ में विद आंसर्स दे दिया है वेबसाइट padhleakshaycom पर और टेलीग्राम चैनल padhleAkshay पर मिल जाएगा। प्लीज़ ये वीडियो सब में शेयर करना, ऐसी वीडियोस बनाने में काफ़ी मेहनत, पैसा और टाइम लगता है। और अब 11th में आ ही गए हो तो नया चैनल padhle senior subscribe कर लो for all streams. And then क्या, अब जाना, जा padhle.